Welcome to next exam. आज है 12 जुलाई 2021 और 12 जुलाई 2021 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन नहीं पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये विश्व जनसंख्या दिवस क्यों मनाया जाता है? तो दुनिया भर में बढ़ती हुई आबादी के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया जाता है। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो वीडियो को पॉज करिए और जुलाई में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मैंने आपको बताए हैं सारे बिल्कुल सीक्वेंस में आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्रीनगर स्मार्ट सिटी परियोजना का उद्घाटन किसने किया है? तो श्रीनगर स्मार्ट सिटी परियोजना, इसका उद्घाटन किया है जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, श्रीनगर स्मार्ट सिटी परियोजना। और इसी के साथ माई श्रीनगर ऐप भी मनोज सिन्हा ने लॉन्च किया है। अब श्रीनगर कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। तो जम्मू कश्मीर में डल झील है और बुलर झील है। अच्छा, जम्मू कश्मीर में दचिग्राम नेशनल पार्क है और किश्तवाड़ नेशनल पार्क है। एक हेमिस नेशनल पार्क भी जम्मू कश्मीर में हुआ करता था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर से लद्दाख अलग हो गया है, तो लद्दाख में पड़ता है Hemis national park. Next question है, किस अंतरिक्ष एजेंसी के आईसीई सैट टू उपग्रह ने अंटार्कटिक मेल्ट वाटर झीलों की खोज की है? तो आईसीई सैट टू उपग्रह ये नासा का है और इसने अभी अंटार्कटिक मेल्ट वाटर झीलों की खोज की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration. इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? स्टीव जूरिक। कौन है? स्टीव जूरिक। अच्छा, नासा का मोटो क्या है? For the benefit of all.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रेजर पे और किस कंपनी ने मिलकर मैंडेट एच क्यू भुगतान इंटरफेस लॉन्च किया है? तो रेजर पे और मास्टर कार्ड ने मिलकर मैंडेट एच क्यू नाम का भुगतान इंटरफेस लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब रेजर पे, रेजर पे की स्थापना कब हुई? 2013 में, यानी कि 2013 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? हर्षिल माथुर। अब मास्टर कार्ड, मास्टर कार्ड की स्थापना कब हुई? 1966 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? मिकेल मैवेक। कौन है? मिकेल मैवेक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पी के वॉरियर का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो पी के वॉरियर ये एक डॉक्टर थे और आयुर्वेद के डॉक्टर थे, यानी कि इन्हें आप आयुर्वेदाचार्य भी कह सकते हो। तो इनका अभी निधन हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे पी के वॉरियर। इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था और पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टेरेस गार्डन मिड डे तोटा नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो टेरेस गार्डन मिड डे तोटा ये पुस्तक लिखी है थुम्मेती राघोथमा रेड्डी ने। थुम्मेती राघोथमा रेड्डी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और इस पुस्तक को लॉन्च किसने किया है? हमारे vice president M Venkaiah Naidu ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी के प्रेसिडेंट अमित नैयर ने इस्तीफा दिया है? तो अमित नैयर ये अभी तक पेटीएम के प्रेसिडेंट थे और अब इन्होंने पेटीएम के प्रेसिडेंट के पद से इस्तीफा दे दिया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे अमित नैयर। अब ये पेटीएम के प्रेसिडेंट थे, तो पेटीएम की स्थापना कब हुई? 2009 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नोएडा में। और इसके फाउंडर कौन है? विजय शेखर शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जीआई टैग प्राप्त फाजिल आम को किस देश में निर्यात किया गया? तो फाजिल आम ये पश्चिम बंगाल के मालदा में होता है और इसको अभी बहरीन में निर्यात किया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, बहरीन। तो ये है मैप में बहरीन। बहरीन की कैपिटल क्या है? मनामा। बहरीन की करेंसी क्या है? बहरीन दिनार। और बहरीन के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? सलमान बिन हमद अल खलीफा। कौन है? Salman bin Hamad Al Khalifa. Next question है, हाल ही में श्याम श्रीनिवासन को किस बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो श्याम श्रीनिवासन, इनको अभी फेडरल बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब फेडरल बैंक, फेडरल बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1931 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? अलुवा में। और अलुवा कहां पे है? केरला में। और फेडरल बैंक के अब एमडी एंड सीईओ तो यही नियुक्त हो गए हैं, श्याम श्रीनिवासन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केवीआईसी ने किस देश में खादी शब्द का ट्रेडमार्क पंजीकरण हासिल किया है? तो केवीआईसी ने अभी खादी का ट्रेडमार्क हासिल किया है भूटान में। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। भूटान, यूएई और मैक्सिको, इन तीन देशों में अभी खादी को ट्रेडमार्क मिला है। अब भूटान, तो ये है मैप में भूटान। भूटान की कैपिटल क्या है? थिम्पू। भूटान की करेंसी क्या है? नगलरतुम। और भूटान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? लोटे त्सेरिंग। कौन है? लोटे त्सेरिंग। अच्छा, केवीआईसी की फुल फॉर्म क्या है? Khadi and village industries commission. क्या है? Khadi and village industries commission. Next question है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आदिवासियों के लिए नया विभाग बनाने का फैसला किया है? तो अभी असम गवर्नमेंट ने आदिवासी और अन्य स्वदेशी लोगों की संस्कृति और प्रथाओं की रक्षा के लिए एक नया विभाग बनाने का फैसला किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब ये डिसीजन असम का है, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अच्छा, असम में अभी पर्यटन संजीवनी योजना शुरू हुई, अरुणोदय नाम की योजना असम में शुरू हुई, धन्वंतरी योजना भी असम में शुरू हुई और भारत का एकमात्र गोल्डन बाघ असम में देखा गया। अच्छा, असम में काजीरंगा नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, ओरंग नेशनल पार्क है, नामेरी नेशनल पार्क है, डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क है और अभी छठा नेशनल पार्क बना था रायमोना नेशनल पार्क और सातवां कौन सा बना था? देहिंग पटकई नेशनल पार्क। तो अब असम में सात नेशनल पार्क हैं और इसी वजह से अब असम नेशनल पार्क के मामले में पूरे देश में तीसरे नंबर पे है। पहले पे है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में दस नेशनल पार्क हैं। दूसरे पे है अंडमान निकोबार और अंडमान निकोबार में नौ नेशनल पार्क हैं और तीसरे पे है असम, असम में सात नेशनल पार्क हैं। अच्छा, असम के फेमस डांस कौन से हैं? बिहू, बगरुम्बा, भोराल और झुमुर। कौन कौन से? बिहू, बगरुम्बा, भोराल और झुमुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अठारह दर्रों को फतेह करने वाली पहली महिला बाइकर कौन बनी है? तो कंचन उगशांदी अठारह दर्रों को फतेह करने वाली पहली महिला बाइकर बनी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है कंचन उगुशांदी, ये अठारह दर्रों को फतेह करने वाली पहली महिला बाइकर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विंबलडन पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो अभी नोवाक जोकोविच ने मैटियो वेरेटिनी को हराकर विंबलडन पुरुष एकल खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, विंबलडन महिला एकल खिताब किसने जीता था? एशले बार्टी ने। और ये पुरुष एकल खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने। ये है नोवाक जोकोविच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ट्विटर ने किसे भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है? तो अभी ट्विटर ने विनय प्रकाश को भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ट्विटर ने अब इंडिया के आईटी कानून को मान लिया है। इसी पर बहुत दिनों से विवाद चल रहा था और इस आईटी कानून को मानने के बाद ट्विटर ने विनय प्रकाश को भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया। अच्छा, ट्विटर के सीईओ कौन है? Jack Dorsey. कौन है? Jack Dorsey. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोपा अमेरिका 2021 का खिताब किसने जीता है? तो अभी अर्जेंटीना ने ब्राजील को हराकर कोपा अमेरिका 2021 का खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब अर्जेंटीना ने जीता तो यह है मैप में अर्जेंटीना। अर्जेंटीना की कैपिटल क्या है? ब्यूनस आयर्स। अर्जेंटीना की करेंसी क्या है? अर्जेंटीना पैसो। और अर्जेंटीना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अल्बर्टो फर्नांडिस। कौन है? अल्बर्टो फर्नांडिस। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में दुनिया का सबसे ऊंचा रेत महल कहां बनाया गया है? तो डेनमार्क में अभी दुनिया का सबसे ऊंचा रेत महल बनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का सबसे पुराना आभूषण कहां खोजा गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पे इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.